हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें S TV Haryana news.
Corona महामारी से विश्व की तमाम ताकतें त्रस्त नजर आ रही हैं और तमाम विश्व की बड़ी ताकतों की ओर से लगातार ये कहा जा रहा है कि वैक्सीन जब तक ईजाद नहीं होगी तब तक कोरोना संक्रमण को रोका नहीं जा सकता। इसी बीच कोरोना संकट की वजह से अप्रैल से जून की इस वित्त वर्ष की पहली तिमाही की जीडीपी में ऐतिहासिक गिरावट देखने को मिली है। 2020 के अप्रैल-जून तिमाही की जीडीपी में तेईस दशमलव नौ फीसदी की गिरावट आई है। जुलाई महीने में आठ इंडस्ट्री के उत्पादन में नौ दशमलव छह फीसदी की गिरावट देखने को मिली है। मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार पहली तिमाही में स्थिर कीमतों पर यानी रियल जीडीपी छब्बीस दशमलव नौ शून्य लाख करोड़ रुपए की रही है, जबकि पिछले साल की इसी अवधि में ये पैंतीस दशमलव तीन पांच लाख करोड़ रुपए की थी। इसी वजह से इस बार पिछले 24 सालों में सबसे बड़ी तेईस दशमलव नौ फीसदी की गिरावट आई है, जबकि पिछले साल इस दौरान जीडीपी में पांच दशमलव दो फीसदी की बढ़त हुई थी। गौरतलब है कि इस तिमाही में दो महीने यानी अप्रैल और मई में लॉकडाउन की वजह से अर्थव्यवस्था पूरी तरह से ठप रही है और जून में भी इसमें थोड़ी रफ्तार मिल पाई है। इसी वजह से रेटिंग एजेंसियों और economist ने इस बात की आशंका जाहिर की है कि जून तिमाही के जीडीपी में 16 से 25 फीसदी की गिरावट आ सकती है। तो जीडीपी में ऐतिहासिक गिरावट दर्ज की गई है। आपको बता दें कि पिछले 24 साल में ये सबसे बड़ी गिरावट है। पहली तिमाही में तेईस दशमलव नौ फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है। आठ इंडस्ट्री के उत्पादन में नौ दशमलव छह फीसदी की कमी आई है। तो देखिए, कोरोना महामारी के चलते जो लुढ़कती हुई अर्थव्यवस्था है वो और भी ज्यादा लुढ़कती दिखती है, लुढ़कती नजर आ रही है। तो ऐसे में देखिए, कोरोना संकट की वजह से अप्रैल से जून की इस वित्त वर्ष की पहली तिमाही के जीडीपी में ऐतिहासिक गिरावट देखने को मिली है। ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं जीडीपी पर कैसे पड़ता है असर। लोगों की औसत आय कम हो जाती है, ज्यादातर लोग गरीबी रेखा के नीचे जाते हैं, नई नौकरियों की रफ्तार सुस्त पड़ जाती है, आर्थिक सुस्ती से छटने की आशंका बढ़ती है, यानी कि छटने की जो आशंका है, नौकरियां जो हैं वो लोगों के हाथ से जाते हुए नजर आती हैं। फिलहाल ऐसा देखा भी जा रहा है। लोगों को जो बचत है और जो निवेश है वो भी कम होता नजर आता है। सबसे ज्यादा असर गरीब लोगों पर पड़ता है। नई नौकरियों की रफ्तार सुस्त पड़ जाती है, आर्थिक सुस्ती से छटने की आशंका बढ़ती है, लोगों का बचत और निवेश भी कम होता है। सबसे ज्यादा असर जो है वो गरीब वर्ग पर पड़ता है और इसी के साथ ज्यादातर लोग गरीबी रेखा के नीचे जाते हैं।